हेलो दोस्तो आज हम लोग देखेंगे कि घर में हम लोग मेती की सबजी कैसे उगा सकते हैं वो भी सिर्फ छे दिन में तो इसके लिए हम लोगों को मेती के सीड्स लगने वाल है यह जो मेती हमारे कीचन में अवेलेबल होती है वही वाली मेती है तो इसके लिए कुछ आपको Alexis seed order करने की ज़रूरत नहीं है तो मैं अभी इसके आपको price दिखाता हूँ तो इसकी 100 gram के price है 12 रुपया और अगर आप मेती देखोगी तो आज़री मैंने आदी मेती यूज की हुए तो जो बच्ची मेती है वो सिर्फ 50 gram ही है तो 50 gram मेती हमारे लिए काफी है अभी हम लोग ये मेती है यह हम लोग 4 गंडे के लिए पानी में रखने वाले हैं और इसके बाद ही सबजी उगाने के लिए यूज करने वाले हैं तो अभी ये मेती मैं चार गंडे के लिए ऐसे ही रख दूँगा पानी में तो अभी आप चार गंडे के बाद देख सकते हैं कि ये मेती कितनी फुल गई है पानी में तो अभी हम लोग को पहले क्या करना है इसमें से जो पानी है ये सब निकाल देना है तो ये में पानी अभी कि मतलब किसी पेड में आप डाल सकते हो तो अभी मैं ये ट्रे यूज़ करने वाला हूँ और इसमें जो मिट्टी है ये मिट्टी हमारे जो नॉर्मल गार्डन स्वाइल है वही वाली है इसमें कुछ मैंने मिक्स नहीं किया हुआ है कौन सा भी खाद मिक्स नहीं किया है कंपोस नहीं मिक्स किया हुआ है और जो ये ट्रे है इसको मैंने नीचे ड्रेने जोल बनाए है ताकि अगर ज़्यादा पानी हो तो इससे निकल जाए इसके बाद हम लोगों को ये मिठी में ऐसी लाइन बनानी है तो आपकी ट्रे की साइज है इस जाफ से आपको लाइन बनाना है और दो लाइन के बीच आपको एक या देड़ इंच का अंतर होना चाहिए तो जैसे मैं बना रहा हूँ वैसी आपको ठीक इसी तरह के से बनाना है तो जो मेरी ट्रे की साइज है ये ट्रे के साइज की हिसाफ से अल्मुद छे लाइन बनेगी तो अभी हम लोगों को ये जो हम लोगोंने मेती के सीड़ जो पानी में डाले थे वो हम लोग को ये लाइन में डालना है याद रखिए जादा भी सीर्स नहीं डालने है मतलब एक के उपर एक नहीं होने चाहिए तो जितने मैं डाल रहा हूँ उतने आप डाल सकते हो लेकिन बहुत जादा भी नहीं डालने है नहीं तो ये सड़ सकते हैं मिठी के अंदर तो अब आप देख सकते हैं मैंने सब लाइन में ये सीड्स डाले हैं तो मैंने बहुत ज़्यादा भी नहीं डाले है मतलब ठीक तरीके से डाले हैं यहाँ पे और हम लोगों ने मतलब 50 ग्रामी सीड्स यूज़ किये थे मेती के और उसके बाद में मेरे अल्मोस हाप सीड्स बचे हुए हैं वो मैं दुसरे टेर में लगा लूँगा तो अभी इसके बाद हम लोगों क्या करना है कि ये इसके उपर हल्की से हम लोगों को मिठी डालनी है ताकि ये सीड्स पूरे ढग जाए तो मैं मतलब हर जो लाइन है उसके उपर मैं अभी मिठी डाल रहा हूँ चलो अभी मेरे मिठी डालके तो complete हो गया है अभी इसके बाद आपको क्या करना है कि अभी हम लोगों जो first time हम लोग पानी देने वाले है या हम लोगों बहुत सारा पानी देना है इसमें इसके उपर तो आप directly भी पानी दे सकते हैं आपके पास sprayer रहेगा तो sprayer से भी आप पानी दे सकते हो लेकिन याद रखे अगर आप डायरेक्ली अगर पानी देते हो तो कभी-कभी क्या होता है कि नीचे के जो सीड से उपर आ जाते है तो बेटर है कि आप अगर sprayer यूज करते हो तो अच्छा रहेगा तो चलो मैं अभी आपको दुसरे दिन का result दिखाता हो तो दुसरे दिन आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मिट्टी में हम लोगों cracks दिख रहे हैं तो इसका मतलब है कि यहाँ का यहाँ पे sprouting आना start हो गया है मैं आपको zoom करके भी दिखाता हो तो आप यहाँ से मतलब ठीक तरह किसे नहीं दिख रहा है लेकिन आप थोड़े देख सकते हैं कि यहाँ पे अंकुरी थोना start हो गया है और जो यह मिट्टी है यह भी थोड़ी सुखी लग रही है हम लोगों को दोस्तों आपको जब भी लगेगा कि मिठी सूख रही है तब आपको पानी दे सकते हैं मतलब हर रोज पानी देने की ज़रूरत नहीं है लेकिन जब भी मिठी सूख रही है तब आपको पानी देना ज़रूरी है तो चलो मैं आपको day to day result दिखाऊंगा मतलब किसरे दिन का, चोते दिन का, पाच्वे दिन का रिजर दिखाऊंगा मतलब का रही है तो आज छटवा दीने तो आप देख सकते हैं कि ये मेती कितनी सही से ग्रो हुई है तो आज हम इसको हावस्ट करने वाले हैं तो आपने देखा होगा कि हम लोगों ने इसमें कोई भी फर्टिलाजर यूज नहीं किया है कोई भी केमिकल यूज नहीं किया है तो यह पूरी तरीके से और गैनिक है और यह अभी चट्वे दीन ही हावेस्टिंग के लिए रेडी है तो अभी मैं यह हावेस्ट करने वाला हूँ तो हम लोगं को अभी क्या करना है यह पूरे मतलब जो जड़ों से ही इसको निकालना है पूरे रूट्स भी आने चाहिए अगर आपको जानना है कि मेति की सबजी कैसे बनाते है मतलब उसका रेसिपी क्या है तो मैंने औरेडी वीडियो अप्लोड किया हुआ है और उसकी लिंक डिस्क्रिप्सिन में है तो आप वहाँ पर जाके देख सकते है अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो लाइक करो शेयर करो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो कर दो कर दो कर दो कर दो